गुड इवनिंग बच्चा लोग, कैसे हो? Good evening, good evening. Am I audible, am I visible? क्या मेरे बच्चे मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? Yes, I am audible, I am visible. Okay okay, yes. चलो बच्चों, तो आज तो एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं। और कौन सा चैप्टर है? एनाटमी, जो इतनी देर से तुम रिक्वेस्ट कर रहे थे मैम एनाटमी कब पढ़ाओगे, एनाटमी कब शुरू होगा, आज शुरू हो जाएगा, है ना भाई। बाकी लोग कहाँ रह गए, बाकी बालक कहाँ रह गए, कहाँ रह गई जनता? तुम आ नहीं रहे थे, कल भी नहीं आए थे, मैंने देखा है, नोट कर रही हूँ मैं, है ना। हाँ, मस्त मस्त मस्त। Good evening, good evening, good evening. Yes बच्चों, गुड इवनिंग। पहले इसको बंद कर दिया जाए, बहुत ही ठंड हो गई है इस कमरे में। ठीक है, आज हम लोग करेंगे बच्चों, we will start with anatomy of flowering plant. चार दिन में मैं ट्राई करूंगी कि आपका चैप्टर मास्टर हो जाए। ठीक है, चार दिन में हम पूरा पूरा अपना वन हंड्रेड परसेंट देने वाले हैं, मैं भी और तुम भी, कि ये चैप्टर अपना मास्टर हो जाए। ऑलराइट बच्चों, ठीक है, जो नए बच्चे हैं उनको बता दिया जाए बच्चों, I am doctor Gargi Singh, I have done my PhD in mycology, MSc मैंने बॉटनी से करा है। कहाँ से करा है? पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ से करा है। छः साल हो गए पढ़ाते हुए। और uh, जब मैं पीएचडी करी तो बच्चों मैंने तीन नए स्पीशीज़ डिस्कवर करे थे, दस रिसर्च पेपर छाप डाले थे, ओके, और बहुत सारे स्टूडेंट को गाइड करा है, उनको उनके ड्रीम कॉलेज तक पहुंचाया। मैं हर रोज़ बोलती हूँ कि अब तुम्हारी बारी, अब तुम्हारी बारी है बच्चों। यस, आप मेरे साथ प्लस पे भी ज्वाइन हो सकते हैं, you can also join me on plus. Plus पे आपको पर्सनल सॉरी प्लस पे अगर आपको पर्सनलाइज गाइडेंस चाहिए बच्चों, अगर आपको स्टडी प्लानिंग चाहिए, अगर आपको चाहिए ना कि कोई एक आपका हाथ पकड़ के आपको neet के सॉरी मेडिकल कॉलेज के दरवाजे तक लेके जाए, तो आप आइकॉनिक ले सकते हैं, otherwise you can go for plus. ठीक है, यहाँ पे अभी आपको पूरी ऑनलाइन क्लासेस रहती हैं, वीकली टेस्ट रहते हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होते हैं बच्चों। एंड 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 अभी क्या चल रहा है अभी ना बच्चों, अपना एक ये कुछ ऑफर चल रहा है जिसमें आपको जो आपको दिख ही रहा होगा, तीन महीने का neet का सब्सक्रिप्शन लेंगे तो एक का neet का सब्सक्रिप्शन फ्री है और तीन महीने का एक्सटेंड हो जाएगा। हमारे प्राइस बढ़ने वाले हैं, ठीक है, एक अप्रैल से आपके प्राइस बढ़ जाएंगे। तो अभी आप गार्गी कोड लगा के बच्चों प्लस का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। You will also get my guidance, my mentorship. आपको आप you will get connected with me, ठीक है, you will get connected with me. अगर कोई भी दिक्कत हो ना, कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो, तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। मेरी टीम आपको आपकी जो भी परेशानी होगी उसको दूर करने की पूरी पूरी कोशिश करेगी। एंड कल क्या होने वाला है, कल होने हमारा होने वाला है फुल बायोलॉजी का सिलेबस का मॉक टेस्ट। मैं एक लेना चाहती हूँ because I just want to check कि तुम्हारा कितना है प्रिपरेशन लेवल, बस सिर्फ चेक करने के लिए तुम्हारा प्रिपरेशन लेवल कितना है। तो इसमें एनरोल करा लेना, इजी है, अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करेंगे, गार्गी कोड लगाना है और सब बच्चों को पहुंच जाना है। कल बच्चों टू थर्टी एक घंटे का टेस्ट रहेगा, वही बिल्कुल जैसे तुम्हारा neet का पेपर होगा ना उसी तरह का फील तुम्हें आने वाला है कल, वही फील तुम्हें कल आने वाला है। यस आरवी, मजा आ गया आज टेस्ट में। ओ हो हो हो, आय हाय हाय हाय, फुल जोश। नहीं बच्चों यूट्यूब पे नहीं होगा वो, आपका सी जो टेस्ट होता है ना उसमें आपको एकदम से पता भी चलना चाहिए कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए, कितना गलत हुआ, ठीक है। चलो मैम लैपटॉप भी दे रहे हो क्या बच्चों? बहुत सारे प्राइज हैं जो आपको मिल सकते हैं, स्कॉलरशिप का टेस्ट होता रहता है उसमें बड़े सारे प्राइज मिल सकते हैं आपको। चलो yes, I hi Sushma, thank you Sushma, thank you. मैं अब काफ़ी ठीक हो चुकी हूँ, ठीक है बच्चों, अब मैं काफ़ी ठीक, मेरा जो पेट था वो मैंने काफ़ी रिकवर कर लिया अभी, बाकी देखते हैं, बाकी पीठ का तो वही हाल है, वो तो देखते हैं कब ठीक होता है। शुरू करें एनाटमी, शुरू करें, भगवान का नाम लेके शुरू कराई जाए। यस शुरू करते हैं। तो एनाटमी क्या होता है, पहली चीज़ तो मुझे ये पता होनी चाहिए एनाटमी होता क्या है। एनाटमी, एनाटमी को किस किस से डर लगता है? कौन कौन बच्चा ऐसा है यहाँ पे जो मेरा डरता है एनाटमी से? अरे Suraj, good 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 good, अरे वाह Riya, very good very good Riya, very good very good बच्चों। यस, किस किस को डर लगता है? ये मी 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 मी, अच्छा ठीक है, तो चार दिन के बाद मैं फिर से पूछूंगी अब किस किस को कितना डर लग रहा है। <laughs> ठीक है, चार दिन के बाद बच्चों मैं फिर से पूछूंगी कि अब कितना डर लग रहा है। तो I hope कि ये चैलेंज लेके मैं चलूं और तुम्हारे मन से ये डर हटा दूं, ठीक है। यस ओके, चलिए जी, एनाटमी, एनाटमी क्या होता है? स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर, लिखो स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर हो गया मेरा एनाटमी, ठीक है। एनाटमी को मैं थोड़ा सा अलग तरीके से तुम्हें पढ़ाने वाली हूँ। ऑफ ऑर्गेनिज्म, ऑब्वियसली भाई, और किसके पढ़ेंगे? ऑर्गेनिज्म के ही पढ़ेंगे, है ना, पत्थर या लकड़ी के तो पढ़ेंगे नहीं, लकड़ी के भी पढ़ सकते हैं वैसे, लकड़ी नहीं, पत्थर के तो नहीं पढ़ेंगे, है ना। चलो ये हो गया एनाटमी, ये हो गया। तो बच्चों anatomy is basically what, tissue के बारे में मुझे जानना है, ठीक है। I am gonna study about the tissue. मेरे बॉडी में किस किस तरह के सेल्स हैं, मेरे बॉडी में किस किस तरह के टिश्यू हैं, उसके बारे में मैं पढ़ने वाली हूँ। अब जो मेरा प्लांट टिश्यू है, ठीक है, देखो क्या होता है कि तुम्हारे शरीर में होते हैं मॉलिक्यूल्स, ओके बच्चों, ये सबको पता है। ये मॉलिक्यूल्स मिलके सेल बनाते हैं, सेल मिलके बच्चों टिश्यू बनाएंगे। ये तो मैम ने कुछ नया नहीं बताया अभी तक। ऑर्गन बनेगा, है ना बच्चों, एंड then organ system बन जाता है, करेक्ट, एंड इससे बन जाता है अपना ऑर्गेनिज्म। यही होता है ना, यही है ना जिंदगी की कहानी, तो यही है बच्चों। ओके, जिंदगी की यही रीत है ना, यही रीत है जिंदगी की। ओके <laughs> चार दिन के बाद प्यार हो जाएगा। I really hope कि चार दिन के बाद तुम्हें इस चैप्टर से प्यार हो जाए। मेरी कोशिश यही है, मेरी कोशिश, मेरा हंड्रेड परसेंट, वन हंड्रेड परसेंट यही रहेगा कि तुम्हें <laughs> प्यार हो जाए। ओके बच्चों, ठीक है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इस पे फोकस करने वाली हूँ, इस चैप्टर में मेरा फोकस रहेगा यहाँ बच्चों, कौन से ऑर्गन में कौन सा टिश्यू है, कौन सा सेल है, इसके ऊपर मेरा फोकस रहेगा। तो मैं जरा देख लूँ कि टिश्यू किस किस तरह का होता है। तुम एनिमल टिश्यू भी तो पढ़ते हो यार, अलग अलग तरह का, तो प्लांट टिश्यू भी पढ़ेंगे हम, है ना, प्लांट टिश्यू भी पढ़ेंगे। ओके जी, चलो, कौन मुझसे पूछ रहा मैम कितने क्वेश्चन आते हैं? बच्चों इससे दो या तीन क्वेश्चन आ जाते हैं, टू या थ्री क्वेश्चन। अगर तुम्हारा गोल है ना थ्री सिक्सटी में से थ्री सिक्सटी लाने का, अगर तुम एक भी चैप्टर छोड़ दोगे ना बच्चों, वो तो नहीं होने वाला, सिंपल सी बात है, वो नहीं होने वाला, ठीक है, वो नहीं होगा। तो ये चैप्टर भी करना ही पड़ेगा एंड इट्स ईजी। अपने दिमाग में हमने एक वो बनाया हुआ है ना कि भाई ये तो बड़ा मुश्किल चैप्टर है, समझ में नहीं आता, शुरू कर रहे हैं। आ जाओ, अब देखते हैं हम टाइप्स ऑफ टिश्यूज, ठीक है। I have plan कि मैं इसको एक अलग ही बहुत ही आसान तरीके से तुम्हारे सामने लाकर रखने वाली हूँ, ठीक है। चलो टाइप्स ऑफ टिश्यूज बच्चों, मेरे टिश्यू दो तरह के होंगे। मैं बहुत बड़ा बड़ा, मतलब बड़ा बड़ा नहीं, मतलब मोटा मोटा रूप में उसको दो में डिवाइड कर सकती हूँ, मोटे मोटे रूप में दो में डिवाइड कर सकती हूँ। चलो कर देते हैं, चलो कर दें, डिवाइड कर दें क्या, क्या बोलते हो बच्चों, क्या बोलती है जनता मेरी? प्लांट टिश्यू, ठीक है, this is the plant tissue. Okay, plant tissue को मैं डिवाइड करने वाली हूँ बच्चों दो में। I am gonna divide this into two parts. आ जाओ, इसको थोड़ा ईजी करेंगे। जैसे अपनी बुक में ना, मैं तुम्हें सीरियसली बताऊं, ncert में ना ये चैप्टर को जिस तरह से दिया हुआ है ना, बच्चों को डर लगेगा ही, जिस तरह से दिया हुआ है बच्चों को डर लगेगा ही, है ना। तो मैं चाहती हूँ कि चलो लिखते हैं। एक होगा बच्चों meristematic, one is meristematic tissue, एक को हम बोलते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, दूसरे को बच्चों मैं बोलने वाली हूँ परमानेंट, ठीक है, परमानेंट टिश्यू। अब भाई मेरिस्टेमेटिक क्या होता है मैम, परमानेंट क्या होता है, बता देते हैं तुम्हें, चिंता मत करो, तुम्हें ही बताएंगे, और किसको बताएंगे भाई, और किसको बताएंगे, तुम्हें तो बताएंगे, राइट, ठीक है। चलो बच्चों, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू वो होता है जो हमेशा डिवाइड करता रहता है, ठीक है, चाहे कुछ भी हो जाए। जैसे मैं मैं ज़्यादातर क्या होता है, चाहे मेरी ज़िंदगी में कुछ भी चल रहा है, मैं यहाँ पे आती हूँ, क्लास लेती हूँ, you know ना माई कंसिस्टेंसी, you know ना माई कंसिस्टेंसी, ठीक है बच्चों, okay, <laughs> you know my consistency. तो ऐसे ही समझ लो, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू वो होता है जो हमेशा डिवाइड करता है, कुछ भी हो जाए ज़िंदगी में वो डिवाइड करेगा, डिवीजन करेगा, राइट बच्चों, ठीक है। Saurabh, this is not a one shot. Saurabh बच्चे, this is not a one shot. मैं जितनी स्पीड पे चल रही हूँ उतनी स्पीड आपको, आपके लिए परफेक्ट है, ओके। चलो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों कवर होंगे, यहाँ बिल्कुल होंगे, क्यों नहीं होंगे। यस बच्चों, परमानेंट क्या है? परमानेंट वो है जो आराम पे चला जाएगा, ठीक है, जो आराम पे चला गया, आराम पे चला जाएगा मतलब डिवाइड नहीं करेगा। तो लिख लें, यस लिख डाले बच्चों, यस मैम लिख दो। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बच्चों, it will divide, cells divide, okay. और मेरे सेल डिवाइड करते हैं यहाँ पे, और ये होता है तीन प्रकार का, ठीक है, तीन तरह का होता है मेरा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। इसको फर्दर डिवाइड करेंगे। ये जो मैं माइंड मैप आपको दे रही हूँ ना, ये आपको ncert को सिंप्लीफाई कर देगा आपकी। एपिकल, ओके, इंटरकैलरी, राइट बच्चों, एंड सेकेंडरी, या फिर इसको तुम लैटरल भी बोलते हो। इसका दूसरा नाम क्या है? लैटरल भी बोलते हैं उसको। तुम्हारी ncert ने थोड़ा झोल करा हुआ है, लेकिन हम इसको तरीके से करेंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगा। अब मेरा जो एपिकल है वो फर्दर दो तरह का हो सकता है। क्या हो सकता है? या तो बच्चों राम होगा या फिर साम होगा। राम मतलब रूट एपिकल मेरिस्टेम, साम मतलब शूट एपिकल मेरिस्टेम, ठीक है जी, ओके। राम मतलब रूट एपिकल मेरिस्टेम, शाम मतलब शूट एपिकल मेरिस्टेम, है ना, ठीक है। <laughs> Thank you Mahadev, thank you so much. Okay जी, चलो ये हो गया। अब हम ज़रा परमानेंट को भी डिवाइड कर दें, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आज मैं तुम्हें सिंपल तक करवा दूँ, ठीक है, सिंपल तक मैं तुम्हें करवा दूँ। तो चलो देखते हैं, परमानेंट को डिवाइड कर देते हैं बच्चों। परमानेंट डिवाइड, अरे इसको भी ग्रीन कलर से करेंगे ना मैम, क्या करती हैं, ये लो, ये आ गया। ये बच्चों दो में डिवाइड होता है, सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स भाई, ठीक है, simple and complex. Simple further तीन में डिवाइड होगा, कॉम्प्लेक्स दो में डिवाइड होगा। कर दें, डिवाइड कर दें, डिवीजन कर दें। तो ये तुम्हारा टिश्यू वाला जो पार्ट है उसका एक माइंड मैप तुम्हारे सामने आके प्रस्तुत हो चुका है। पेरेन्काइमा, राइट बच्चों, collenchyma, correct, and sclerenchyma, okay. And यहां मेरा आ जाएगा जाइलम एंड फिलोयम। अरे दो ही तो बनाने थे, जाइलम एंड फ्लोएम, ठीक है। ये बात सबको समझ में आई? Thank you Nandita, thank you so much, thank you. तो एक बार फिर से रिवीजन, क्विक रिवीजन करते हैं। मेरे पास है प्लांट टिश्यू। प्लांट टिश्यू को मैंने पहले डिवाइड करा मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट। परमानेंट डिवाइड नहीं होता, ठीक है, it does not divide. यहाँ पे मैं लिख देती हूँ do not divide, do not divide. लेकिन बच्चों कभी-कभी डिवाइड हो भी जाता है, ये ले, ये मत सोच के चलना कि जो बंदा आराम कर रहा है वो हमेशा ही आराम करेगा। कभी-कभी वो बोलता है, जोश में आ जाता है कि आज तो भाई, आज तो मैं इतना सारा पढ़ने वाली हूँ, इतना सारा पढ़ने वाली हूँ कि भूल जाएंगे लोग। सो यस, ज़्यादातर ये डिवाइड नहीं करेगा, लेकिन कहीं कहीं मैं तुम्हें एग्जाम्पल बताने वाली हूँ कि ये डिवाइड कर सकता है। Okay, but mostly it does not divide, कि डिवाइड नहीं करता। ये वाले सेल्स मेरे डिवाइड करते रहते हैं। ये कैसे है, तीन तरह का है, एपिकल, इंटरकैलरी, इंटरकैलरी एंड सेकेंडरी, ठीक है। ये हो गए एपिकल के types and then simple and complex, ये हो गए मेरे परमानेंट के टाइप। ये वाला जो आपकी बुक में क्लासिफिकेशन दिया that is on the basis of position. बच्चों मैं आपको तीन और क्लासिफिकेशन बताऊंगी, एक्चुअली टोटल हम तीन करेंगे तभी हमें ये चैप्टर थोड़ा सा समझ में आएगा, ठीक है जी। चलो <clears throat> अब आ जाते हैं हम मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ठीक है। इस पे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई ये जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है इसके कैरेक्टर क्या होते हैं, तुम मुझे बताते जाओगे। मेरिस्टेमेटिक, अरे यस बच्चों, जो सेल्स डिवाइड होते हैं उनके क्या कैरेक्टर होते हैं, उनके क्या कैरेक्टर होते हैं, फटाफट से तुम मुझे बताओगे, मैं नहीं लिखूंगी यहाँ पे, तुम मुझे बताओगे। पहला कैरेक्टर क्या होगा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को, they are young, ठीक है, यंग डिवाइडिंग सेल्स हैं। ओके, बच्चे हैं ना अभी, बन-, बनते जा रहे, बनते जा रहे, नहीं बनते जा रहे। दूसरी चीज क्या होगी बच्चों, इसका शेप कैसा होता है, पॉलीहेड्रल या फिर आइसोडायमेट्रिक, एक जैसे दिखते हैं सब, ठीक है, सबके सब एक जैसे दिखते हैं। Very good, very good Jyoti, good, good job, good job Sanvi, good job, good job, yes yes, dense cytoplasm भी, yes Anjali, very good. Oh I am so sorry, polyhedral, ठीक है, पॉलीहेड्रल होंगे या फिर होंगे आइसो डायमेट्रिक, ठीक है बच्चों। मतलब इसका क्या मतलब हुआ, मतलब भाई ऐसे ऐसे अगर हैं, ऐसे ऐसे अगर हैं, गोलू गोलू सेम गोलू गोलू, तो वो हो गए आइसोडायमेट्रिक। ऐसे ऐसे अगर हैं, ठीक है, इस तरह के अगर हैं तो वो क्या हो गए, पॉलीहेड्रल हो गए। बेसिकली सब एक जैसे दिखेंगे, सिंपल सी बात है, ठीक है। अभी किसी ने कुछ जिंदगी में बहुत बड़ा कुछ करा नहीं है, सब एक ही जैसे हैं, तुम सब अभी एक ही लेवल पे हो। जब neet का पेपर हो जाएगा तो पता चलेगा बच्चों किसका कहाँ एडमिशन हुआ है, ठीक है। चलो आ जाओ। <laughs> नो इंटरसेलुलर स्पेस, तुम्हें दिख रहा है मैंने कोई इंटरसेलुलर स्पेस बनाया? नहीं। अब इतनी भीड़ होगी तो सब पास पास होंगे ना, पास पास होंगे। नो इंटर सेल्यूलर स्पेसेस, ठीक है। प्रोमिनेंट न्यूक्लियस, बच्चों इसमें मैं अगर मैं न्यूक्लियस बना दूं ना, इसका न्यूक्लियस ना ऐसे दूर से ही दिख जाता है कि अच्छा भाई ये हैं मेरिस्टेमेटिक सेल्स, दिख रहे हैं तुम्हें, कितना एकदम प्रोमिनेंट न्यूक्लियस है। तो लिखेंगे हम, ये क्यों नहीं लिखेंगे, क्योंकि क्वेश्चन तो इसके ऊपर पूछा जाता है।
Prominent nucleus, right बच्चों? ओके, और क्या होता है? अब एक जो छोटा सा बच्चा है उसके पास थिन वॉल होगी, मतलब थिन वॉल से मेरा मतलब है उसके पास मिल्क वाले दांत होंगे या परमानेंट टीथ होंगे बच्चों? मिल्क वाले दांत होंगे, है ना, फिर वो टूटेंगे तो परमानेंट टीथ आएंगे। वैसे ही बच्चों थिन वॉल होती है, यहाँ पर प्राइमरी वॉल होती है, ये, ये जाएगी तो सेकेंडरी आएगी, ठीक है। तो थिन सेल वॉल है which is primary in nature, जो है प्राइमरी, जो किससे बनी होगी? सेलुलोज से बनी होगी। <clears throat> अब बच्चों नन्हे मुन्ने सेल हैं, इनको ना बड़ा ज़रूरत होती है कनेक्शन की, ठीक है, कनेक्शन की बहुत ज़रूरत है, कनेक्शन की बहुत, तो क्या आ जाएंगे? प्लाज्मोडेस्मेटा। प्लाज्मोडेस्मेटा किस बच्चे को नहीं पता? प्लाज्मोडेस्मेटा बच्चों क्या होते हैं ना, मैं बता देती हूँ, यहाँ पे बता देती हूँ, मैं बता दूंगी अपने बच्चों को। ये लो, ये और, अ, साथ में मेरे को एक और सेल मैंने बना दिया, ठीक है। इसके ना कनेक्शंस होते हैं ऐसे, देख रहे हो, मैंने ब्रिज के जैसे कनेक्शन बना दिए। इन कनेक्शंस को हम बोलते हैं plasmodesmata. These connections are known as plasmodesmata, ठीक है। तो जरूरत होती है, नन्हे मुन्ने सेल्स होते हैं ना, अभी बच्चे हैं, एक दूसरे की काफी जरूरत होती है। Dense cytoplasm, dense cytoplasm, okay बच्चों। <clears throat> तो सारे कैरेक्टर हमने लिख लिए हैं ऑफ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। क्वेश्चन पता है कैसे आता है, मैं तुमसे तुम्हें बताती हूँ। क्वेश्चन तुम्हें पूछेगा कि एक साइंटिस्ट है या फिर एक बच्चा है, एक बच्चा है, उसने ना माइक्रोस्कोप के नीचे एक, अ, टिश्यू रखा है जिसमें उसको डेंस साइटोप्लाज्म दिख रहा है, जिसमें उसको <clears throat> क्या कहते हैं इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं दिख रही, जिसमें उसको परमानेंट न्यूक्लियस दिख रहा है। तो तुम्हें पूछेंगे बताओ ये कौन सा टिश्यू है, कौन सा टिश्यू है, तो तुम्हें पता होना चाहिए कि yes this is meristematic tissue, ठीक है, this is meristematic tissue. Yes बच्चों। अच्छा, यहाँ वैक्यूल होगा या नहीं होगा? वैक्यूल होगा इनके पास या नहीं होगा? अब ये बच्चे हैं, ये कितना ज्यादा वेस्ट प्रोडक्ट बना लेंगे, नहीं बनाएंगे ज्यादा। सो मोस्टली बच्चों नो वैक्यूल, या फिर अगर है, अगर है तो वेरी फ्यू, वेरी फ्यू, ज्यादा नहीं होते, यहाँ ज्यादा नहीं होते। So they are young dividing cells, they are small in size, small in size भी हैं। ओके, बच्चे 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 मैं बोलती जा रही हूँ इतनी देर से, छोटे ही होंगे, छोटे ही होते हैं बच्चे। चलो, yes, very good, very good. Can we move on to the classification of meristem? है, मेरिस्टेम का क्लासिफिकेशन थोड़ा फर्दर कर दें ताकि तुम्हें कंफ्यूजन ना रहे। देखो बच्चों, मेरिस्टेम को मैं तीन चीजों पे क्लासिफाई कर सकती हूँ, ठीक है। <clears throat> मेरिस्टेम को तीन चीजों पे क्लासिफाई कर सकती हूँ। क्लासिफिकेशन ऑफ मेरिस्टेम, ठीक है, तीन बेसिस पे मैं इसको क्लासिफाई करूंगी। व्हाट आर द तीन बेसिस? एक होगा बच्चों ओरिजिन, ठीक है, एक होगा मेरा ओरिजिन के बेसिस पे, ncert में जिस तरह से ये चैप्टर दिया हुआ ना, मुझे पसंद नहीं है। इस चैप्टर को थोड़ा सिंप्लीफाई करना पड़ता है बच्चों के लिए, ठीक है। तो एक होगा मेरा ओरिजिन का बेसिस, ओरिजिन। दूसरा होगा बच्चों फंक्शन के बेसिस पे, भाई कौन क्या काम कर रहा है, है ना। ओके, देन पोजीशन के बेसिस पे कि भाई ये चीज़ कहाँ मिल रही है मुझे। देखो ओरिजिन कहाँ पे पैदा हुआ या क्या, कौन सी चीज़ क्या बना रही है, फंक्शन किसका क्या काम है, पोजीशन कहाँ पे मिल रही है, ठीक है भाई सबसे ऊपर है या लैटरल है या बीच में मिल रही है, वो हो जाएगा। Done, okay, done done done, ठीक है। चलिए जी <clears throat> अब आर यू रेडी? पहले बच्चों ओरिजिन करते हैं, ठीक है। पहले हम करेंगे ओरिजिन। ओरिजिन के बेसिस पे तीन तरह का है, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी लेकिन क्योंकि आपको ये जो टर्म्स है ना, बस आपको सिर्फ ये पता होनी चाहिए। <clears throat> ncert में थोड़ा इस तरह से बताया नहीं हुआ इसलिए हमें समझ में नहीं आती एनाटॉमी। चलो ओरिजिन के बेसिस पे पहला जो मेरा है that is, that is primordial या फिर प्रोमेरिस्टेम, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको? प्राइमोडियल या फिर बच्चों प्रो मेरिस्टेम। अभी जो प्रो मेरिस्टेम है मैम वो कहाँ मिलता है? दिस इज बच्चों एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम, जो मतलब मेरे एम्ब्रियो में ही है, जो सबसे पहले कहाँ होगा यार? <clears throat> सबसे पहले कहाँ होगा? सबसे पहले कहाँ होगा? सबसे पहले कहाँ होगा? एम्ब्रियो में ही होगा यार। सबसे पहले जो चीज बनी, मेरिस्टेम बनी, वो कहाँ बनेगी? एम्ब्रियो में बनेगी। तो मैं उसको क्या बोल दूंगी? एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम या फिर प्रो मेरिस्टेम। लिखो एम्ब्रियोनिक, ठीक है, दिस इज एम्ब्रियोनिक. ओके, दूसरा आ जाओ, दूसरे पे आ जाओ, सेकंड पे आ जाते हैं यार। <clears throat> तो सेकंड मेरा होगा primary meristem. Okay, primary meristem को कौन बनाएगा? सोच के बताओ, सोच के बताओ कौन बनाएगा प्राइमरी मेरिस्टेम को? भाई प्राइमरी मेरिस्टेम से पहले कौन बना था? प्रो मेरिस्टेम बना था, तो ये बनाएगा इसको, और कौन बनाएगा? कोई नहीं बना सकता, यही बनाएगा। लिख दो formed by, formed by pro meristem, है ना जी, है ना जी, है ना जी, है ना जी। ओके, यस, neet 23 के एस्पिरेंट भी इसको देख सकते हैं बच्चों, बिल्कुल ठीक है। अभी देखो एक बच्चा मुझे लिख रहा है मैम ये लाइव नहीं लग रहा ये session, अब मतलब क्या करें कि ये session लाइव लगे तुम्हें? हाँ अमलेश, क्या करें कि तुम्हें ये लाइव लगे, बोलो, ठीक है, बोलो, यस, ओके, चलो हो गया। अब इसमें एग्जाम्पल कौन से आएंगे? ये एग्जाम्पल तुम्हें पूछे जाएंगे बच्चों। फॉर एग्जाम्पल एपिकल मेरिस्टेम, ठीक है, वो तुम्हारा एग्जाम्पल हो जाता है प्राइमरी मेरिस्टेम का। Yes, for example apical मेरिस्टेम, ठीक है, राम और साम जो बोला था बच्चों। अब आ जाओ तुम इधर लास्ट पे। लास्ट क्या हो गया? सेकेंडरी, ऑब्वियसली प्राइमरी आ गया तो सेकेंडरी भी आएगा, भाग भाग कर सेकेंडरी मेरिस्टेम आ गया, ये भी आ गया, कूद गए यहाँ पे। ये किससे बनेगा बच्चों? संभल के, संभल के। ये आपकी लाइफ में बाद में बनता है, समझो मेरी बात समझो, ये लाइफ में बाद में बनता है। सेकेंडरी मेरिस्टेम बहुत बाद में बनता है लाइफ में, किसी भी से बन सकता है, ऐसा कुछ नहीं है कि भाई <laughs> ऐसा कुछ नहीं है कि भाई कि ये इससे बनेगा उससे बनेगा। इसका एक कंडीशन है कि बाद में कभी बनेगा लाइफ में जाके। ये लिखोगे बस तुम, फॉर्म्ड लेटर इन लाइफ। कब बनेगा वो मैं बताऊंगी तुम्हें, ठीक है, कब बनेगा वो मैं तुम्हें बताऊंगी, मेरा काम है तुम्हें बताना, मैं बताऊंगी ना। एग्जाम्पल क्या है मैम इसके? इसका एग्जाम्पल है, सुन लो अब ध्यान से, सुन लो ध्यान से, फेसिकुलर कैम्बियम, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है? Fascicular, sorry inter fascicular cambium ज्यादा ठीक रहेगा। इंटरफेसिकुलर, वैसे तो फेसिकुलर भी होता है, इंटर फेसिकुलर। अभी ना कोई भी इंटरफेसिकुलर कैम्बियम क्या होता है, इंट्रा क्या होता है, उसकी टेंशन नहीं लेगा, क्योंकि बच्चों आपको ये कब पता चलेगा, जब मैं आपको बताऊंगी स्टेम की एनाटमी, ठीक है, तो आपको पता चलेगा कि इंटरफेसिकुलर क्या होता है और इंट्रा क्या होता है। अभी कोई भी, कोई भी चिंता नहीं करेगा कि इंटरफेसिकुलर क्या है, इंट्राफेसिकुलर क्या है, प्लीज बच्चों, ठीक है, प्लीज, ओके जी। एंड कैम्बियम के बारे में भी अभी आप वरी नहीं करोगे, कैम्बियम क्या होता है वो आपको इस चैप्टर में पता चलेगा, इसी चैप्टर में हम कैम्बियम के बारे में पढ़ते हैं, राइट बच्चों, ठीक है। खुशी, आ, हमने morphology खत्म कर ली है, हमने प्लांट फिजियोलॉजी खत्म कर ली है, हमने इकोलॉजी खत्म कर ली है, राइट। अरे बच्चों एक बात बताओ, 320 बच्चा इस सेशन देख रहा है और लाइक देख लो तुम, अच्छा लगता है क्या ऐसे? अच्छा लगता है? ये बात अच्छी लगती है? कोई क्या सोचेगा, दूसरे चैनल के बच्चे यहाँ आ जाएंगे, वो क्या सोचेंगे बताओ मुझे, हाँ क्या सोचेंगे? अच्छा नहीं लगेगा ना उनको, ठीक है, गंदा लगेगा, बहुत गंदा लगेगा। तुम क्यों गंदा लगवा रहे हो, ऐसा क्यों कर रहे हो तुम, मत करो ना ऐसा। चलो इंटरफेसिकुलर केम, अरे यार इतना शर्माया मत करो, लाइक करते हो ऐसे हो जाता है लाइक, बस ऐसे टिक हो जाता है, ओके। इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, कैम्बियम बच्चों आपको अभी समझ में नहीं आ सकता, आपको वेट करना पड़ेगा उसके लिए। कॉर्क कैम्बियम, ठीक है, पहली सीढ़ी पे ही जाओ, जाओगे पहले, सीधा तुम 10वीं सीढ़ी पे तो नहीं चढ़ सकते, टाइम लगता है उसके, ठीक है, चलो टाइम लगता है।
अच्छा जी चलो, इतनी बात हो गई, इतनी बात हो गई हमारी, राइट बच्चों। चलो अभी जो मेरा प्रो मेरिस्टेम है ना, ये छोटा सा पार्ट ऑक्यूपाई करता है मेरे रूट एपिकल मेरिस्टेम के ऊपर, छोटा सा, ठीक है, नन्नू सा। प्लांट फिजियोलॉजी के बच्चों आपको सारे सेशंस यही मिल जाएंगे, ठीक है, यही मिल जाएगा। ओके चलो आ जाओ, हो गया। यहाँ पे मैं तुम्हें, तुम्हें एक छोटा सा डायग्राम भी बना दूं तो थोड़ा और समझ में आ जाएगा तुम्हें। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, अगर मैं बनाती हूँ ये स्टेम, देखो बच्चों अगर मैंने स्टेम बनाया ना तो कहाँ पे कौन सा मेरिस्टेम होगा मैं तुम्हें एक बार बता देती हूँ। ये रहा मेरा स्टेम, ओके, ये है शूट एपिकल, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, नन्नू सी छोटू सी जगह पे जो मैंने बनाया ग्रीन कलर में, this is your pro meristem, ठीक है। प्रो मेरिस्टेम किसको बनाएगा? प्राइमरी मेरिस्टेम को बना दिया। और सेकेंडरी मेरिस्टेम मुझे कहाँ मिलेगा बच्चों? सेकेंडरी मेरिस्टेम मुझे हमेशा मिलेगा लैटरल पोजीशंस पे। ये क्या मेरी बात सब बच्चों को समझ में आई? हाँ डन, यस, ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। मैं लिख भी देती हूँ, I am gonna write it for you कि कौन सा स्ट्रक्चर क्या है। तो ये जो ग्रीन कलर, अरे ग्रीन कलर में ही लिखना चाहिए था ना फिर मुझे, आओ, ये जो बच्चों मैंने ग्रीन कलर में बनाया, ऐसा लग रहा है कि नेल है, है ना, ऐसा लग रहा है कि नेल है। This is my pro meristem, ये है मेरा प्रो मेरिस्टेम। अब मैं क्या बोलूँ कि तुम्हारी ncert में शायद लिखा हुआ है कि एक छोटा सा नन्नू सा एरिया ऑक्यूपाई करता है, तो लिख लो तुम यहाँ पे occupies, occupies a very small, small area at the tip of root and shoot. तो अब तुम्हें कोई पूछेगा कि बताओ भाई ये होता कहाँ पे है, प्रो मेरिस्टेम कहाँ दिखता, कहाँ दिखता, तुम बता सकते हो कि भाई छोटा सा नन्ना सा एरिया है रूट और शूट के टिप पे, हमें तो ये बताया भाई, है ना, और यही सही बात भी है, हमें तो ये बताया, ये सही बात भी है। ये हो गया मेरा प्राइमरी मेरिस्टेम, है ना जी, और ये पिंक वाला हो गया मेरा लैटरल या फिर सेकेंडरी मेरिस्टेम, सेकेंडरी मेरिस्टेम। क्या इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हुई? <clears throat> क्या इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हुई? <clears throat> हाँ हाँ जी, पानी पी लो तुम लोग भी, ठीक है, पानी पी लो। ओके जी, कौन पूछ रहा मैम टेस्ट कब लेते हो? भाई टेस्ट होता है टू थर्टी पे और कल मैं पूरे सिलेबस का टेस्ट लेने वाली हूँ, ठीक है। यहाँ एक लिंक दिया हुआ है, उसको फॉलो कर लो। ओके अब चलो, अब आ जाओ on the basis of position. This is तो very easy, this is very easy. ये डायग्राम तुम्हारी पुस्तक में भी दिया हुआ है जो मैं अब आगे बनाने वाली हूँ। ये देखो बड़ा ही आसान है। On the basis of position आ जाओ कि कौन सी चीज़ कहाँ मिलेगी। On the basis of position, ठीक है। चलो बना लें, डायग्राम बना लो बच्चों। देखो डायग्राम जितने बनाओगे ना तुम एनाटॉमी में, उतना ही तुम्हें तुम्हारे दिमाग में चीजें जा, जाने वाली हैं, ठीक है। ये कौन है बोल रहे हैं मुझे प्लांट फिजियोलॉजी कब कराएंगे मैम? <laughs> जैमी, प्लांट फिजियोलॉजी हमारा हो चुका है, इकोलॉजी भी डन है, ठीक है, इकोलॉजी भी डन है बच्चों हमारा। मेरे यहाँ पे सेशंस पड़े होंगे, उनको फटाफट से आप देखना शुरू करो और अपना जो बैकलॉग है उसको खत्म करना शुरू कर दो, राइट बच्चों। चलो चलते हैं और अपना डायग्राम बनाते हैं। डायग्राम इस प्रकार से कुछ बनेगा अपना, इसका थोड़ा सा स्केरी सा लगेगा तुम्हें, बता रही हूँ पहले ही, पहले ही तुम्हें वार्न कर रही हूँ। ओके मैम ये क्या बना रहे हो मैम, लिजर्ड बना रहे हो क्या, है ना? हाँ ऐसा ही लग रहा है ना। आ जाइए, ये मैम ये क्या बना दिया आपने? हाँ दिस इज अ बच्चों प्लांट, ये प्लांट है और प्लांट के जो नोड्स हैं, इंटरनोड्स हैं, वो दिखाने की मैंने कोशिश करी है, ठीक है। I have tried to show you the nodes and internodes. अब सबसे ऊपर जो मेरा मेरिस्टेम होगा, definitely that is going to be apical meristem, ठीक है, वो होगा एपिकल मेरिस्टेम। जो नोड्स के बच्चों बीच में होगा, ठीक है, नोड्स के ऊपर या नीचे होगा, जैसे कि ये, वो मेरा होता है इंटरकैलरी, ठीक है, दैट्स माय इंटरकैलरी। और जो बच्चों साइड में होगा, जैसे कि ये येलो वाला जो मैंने बनाया है, हाँ, वो होगा लैटरल, ठीक है, वो होगा लैटरल। देखो बोल रहे हो ना तुम मैम ये तो लिजर्ड लग रही है, हाँ मुझे पता था मैम ये तो लिजर्ड लग रही है। चलो लिख दे, this is apical meristem, है ना, ठीक है जी। जिसमें क्या आ जाते हैं बच्चों, राम और साम आ जाएँगे। हमारे राम और साम आ गए, राम और साम आ गए हैं। यस बच्चों, ओके, ठीक है। And what is this green one? Green one क्या है? This is inter, इस पे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, इस पे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैं तुम्हें बताने वाली हूँ इस पे क्या क्वेश्चन पूछा जाता है। लिखो इंटरकैलरी, चलो चलो, इंटरकैलरी क्या है? नोड्स के टॉप या बेस पे मुझे मिलेगा। इंटर कैलरी कहाँ मिलता है बच्चों? मुझे कहाँ मिलेगा ये मेरिस्टेम? मुझे कहाँ मिलता है? एक तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लेंगे कि भाई इंटर कैलरी कहाँ मिलता है, तुम बोलोगे ये कहाँ मिलता है, टॉप और बेस ऑफ नोड्स, ठीक है। मैंने क्या करा है देखो, ये नोड था ना, अरे ये था ना नोड, ये बीच वाला जो पार्ट होता है वो नोड होता है जिससे नए, अ, आपके पार्ट्स अराइज होते हैं, ठीक है, वो नोड होता है। अब नोड के ऊपर वाला पार्ट मेरा क्या हो गया, इंटरकैलरी, नीचे वाला भी क्या हो गया, इंटरकैलरी हो गया। इस पे क्वेश्चन पता है क्या पूछा जाता है? Yes, very good, very good Idris, very good, very good, हाँ जी, यस यस। नोड्स के बीच वाला नहीं होता साकिब, नोड के ऊपर, अरे नोड के ऊपर और नीचे वाला होगा, बीच वाला नहीं होता। ये नहीं बोलते, बीच वाला नहीं बोलते, तो तुम गलत कर दोगे। अगर तुम बोलोगे ना बीच वाला होता है मैम, बिटवीन द नोड्स, नहीं, that is wrong, that is absolutely wrong. Okay, अब इसका काम क्या है भाई, ये क्यों है, किस लिए है? ये ज़्यादातर बच्चों तुम्हें मिलेगा मोनोकॉट्स में, ठीक है। ज़्यादातर मुझे कहाँ मिलता है, मोनोकॉट्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मोनोकॉट्स में इसका क्या काम है। मोनोकॉट्स में मिलेगा ज्यादातर, क्यों? Because it helps in regeneration, this helps in बच्चों रीजनरेशन, ठीक है, this helps in regeneration, regenerates what? Parts removed by herbivores. Okay, मतलब जैसे घास है, गाय आई उसने घास खा ली, अब उसका बेचारे का घास का तो ऊपर वाला सब खत्म, गायब। अब तुमने देखा ना घास कितनी जल्दी बढ़ जाती है, एक दिन गाय ने आए, आके घास खाई, दो दिन में, दूसरे दिन, तीसरे दिन तुम्हें फिर से वहाँ घास दिख जाएगी। क्यों? क्योंकि उसके पास होता है इंटरकैलरी मेरिस्टेम, ये फिर से बच्चों पार्ट्स को उगा देती है, ठीक है, फिर से इन पार्ट्स को उगा देती है, राइट बच्चों, ठीक है, यस वेरी गुड, ठीक है, very good very good. Okay चलो आ जाइए नेक्स्ट पे आ जाओ, नेक्स्ट पे आ जाओ। अब आ गया अपना lateral meristem, which is yellow वाला जो मैंने बनाया हुआ है, लैटरल आ गया।
लैटरल आ गया। अब यहाँ किस किस के एग्जाम्पल आएंगे भाई? लैटरल में ना सेकेंडरी मेरिस्टेम में जो भी था उस सब के एग्जाम्पल यहाँ आ जाएंगे, जैसे कि intra and inter fascicular cambium. अभी ना ये, ये टर्म्स तुम्हें अभी समझ में आएंगी नहीं, ठीक है। तो अभी घबराने की ज़रूरत नहीं है कि ये कैम्बियम क्या है, इंटरफेसिकुलर क्या है, इंट्राफेसिकुलर क्या है, ये अभी नहीं समझ में आएगा। कॉर्क कैम्बियम ये भी आपको अभी समझ नहीं आएगा, ठीक है बच्चों। मैं जब आपको स्टेम पढ़ाऊंगी ना तो आपको समझ में आएगा। When I will tell you about stem ना तो आपको ये चीज़ें चमकेंगी, राइट, ओके, ठीक है। हाँ जी, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म दोनों में स-, मिलती हैं, gymnosperms and dicots, okay yes, लिख देती हूँ यहाँ मैं, डाइकॉट्स में ये दोनों मुझे मिलेंगी, अदरवाइज मुझे नहीं मिलती। क्या इतनी बात सबको क्लियर हुई? चलो चलो बता दो, इतनी बात सबको क्लियर हुई? We have so much to, uh, you know cover today. Yes Varshu, मुझे तुम्हारी चैट ये दिख रही है मैम, आपको मेरी चैट नहीं दिख रही क्या? हाँ बच्चों, it's very difficult to look at every chat, right? अगर मैं चैट ही पढ़ने लगी ना फिर तो हमारा चैप्टर हो गया। आगे आ जाओ, on the basis of function, on the basis of function आ जाइए, मतलब कोई क्या काम कर रहा है। ओके, अब देखो बच्चों, जो अपना होता है टिश्यू, जो भी अपना बना हुआ है ऑर्गेनिज्म, ठीक है, जो भी ऑर्गेनिज्म बना हुआ है, राइट, उसमें तुम देखना कि हर एक का कुछ ना कुछ काम होगा। जैसे आप एनिमल टिश्यू में पढ़ते हो ना, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, ठीक है, वैसे ही यहाँ पर भी आने वाले हैं। तो प्रोटोडर्म, प्रोटोडर्म का क्या काम होगा? ये बच्चों ऊपर की कवरिंग बनाएगा, ठीक है, ऊपर की कवरिंग मतलब स्किन बनाएगा। It forms, forms protective covering, ठीक है, प्रोटेक्टिव कवरिंग बनाएगा। जैसे कि for example epidermis, for example बच्चों एपिडर्मिस, ये हो गया मेरा प्रोटोडर्म, राइट। अब दूसरे नंबर पे मेरा आता है प्रोकेम्बियम, प्रोकेम्बियम ये क्या बनाएगा? मुझे लग रहा है कैम्बियम बनाएगा, है ना, ऐसा लग रहा है ना कि जैसे कैम्बियम बनाएगा, बट ये बच्चों कैम्बियम नहीं, ये पूरा का पूरा वैस्कुलर टिश्यू बनाएगा। This forms वैस्कुलर टिश्यू, जैसे कि, जैसे कि जाइलम, जैसे कि फ्लोएम, सबका अपना अपना काम है, ठीक है, सबका अपना अपना काम है। ओके, आ जाओ <clears throat> बच्चों, ये चैप्टर एक तो आपको आता नहीं है, ठीक है, अगर आपको आता नहीं है ठीक से तो जो मैं बात कर रही हूँ उस पर ध्यान दो, इधर उधर आप-, आपस में बात करोगे ना तो फिर तो मतलब हो गया, फिर तो हो गया, फिर वही है, रोगे बाद में भी। अब आ जाओ तुम ग्राउंड मेरिस्टेम पे। मैं बहुत ही प्यार से, बहुत ही मेहनत से ये चैप्टर करा रही हूँ, ठीक है, ग्राउंड मेरिस्टेम, राइट बच्चों, ओके चलो ठीक है। ग्राउंड मेरिस्टेम क्या है? चलो भाई मैंने ऊपर की कवरिंग बना ली, चलो भाई मैंने वेस्कुलर टिश्यू बना लिए, अब जो बीच का स्पेस है वो किससे भरूं, वो किससे भरूं? ग्राउंड मेरिस्टेम से। तो ये बनाएगा बाकी सारी चीजें except for the covering, except for the vascular tissue, वो ये सब बनाएगा, ठीक है। So forms structures other than, बच्चों, other than, other than vascular tissue and epidermis, and epidermis. दुनिया जहान में जितनी भी चीजें तुम्हारे दिमाग में प्लांट के लिए आ रही हैं, प्लांट के लिए आ रही हैं, ठीक है, ठीक है, ओके, प्लांट के लिए आ रही हैं, वो सब यही बनाने वाला है, एक्सेप्ट फॉर प्रोटेक्टिव कवरिंग जो बनाएगा protoderm, except for vascular tissue जो बनाता है प्रोकैम्बियम। आज ये बात समझ में आई? यस बच्चों, इसके एग्जाम्पल मैं लिख देती हूँ तुम्हें, इसके एग्जाम्पल लिख देते हैं। For example cortex, pith, right, endodermis, pericycle, बड़ा कुछ है, पेरिसाइकल, राइट बच्चों, मेडुलरी रेज, ये सब मैं आपको बताऊंगी जब आप स्टेम पढ़ोगे। ओके, पिथ, अरे पिथ तो मैम ने लिख ही दिया था, ये तो लिख ही दिया था मैंने, ये तो मैंने लिख दिया था। ओके हो गया। बताओ, इज मेरिस्टेमेटिक टिश्यू सबको क्लियर हुआ? चमका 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 चमका। ओके बच्चों, जो मुझसे अभी पूछ रहे हैं ना मैम ये क्या होता है वो क्या होता है, ये सारी चीजें आपको तब समझ में आएंगी जब मैं आपको पढ़ाऊंगी स्टेम की एनाटमी। स्टेम की एनाटमी हम आज नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, अभी नहीं समझ, मतलब सीढ़ी है, ये तुम्हारी सीढ़ी है, तुम चढ़ रहे हो चढ़ रहे हो चढ़ रहे हो। पहले बच्चों एक वाली पहली वन सीढ़ी पे जाओगे, फिर टू पे जाओगे, फिर थ्री पे, फिर फोर पे, फिर फाइव पे जाओगे। ज-, एकदम से इधर तो नहीं चले जाते ना, यहाँ से एकदम, अ, you know टप्पा मार के यहाँ तो नहीं जाते, ऐसा तो नहीं होता ना बच्चों। So you have to wait, ठीक है, you have to wait, all right, you have to wait for, हाँ जी। तो अब जब तुम पढ़ोगे अपनी एनाटमी तो तुम्हें दिक्कत आने वाली नहीं है। आप देखना, मैं तुम्हें एक भयानक डायग्राम बताने वाली हूँ, एक इतना भयानक डायग्राम बनाने वाली हूँ ना तुम्हारे सामने, तुम्हारी पुस्तक में जो दिया होता है जिससे तुम्हें लग जाता है डर, ठीक है, जिसके ऊपर आते हैं क्वेश्चन, ठीक है जी, चलो जिसके ऊपर आते हैं तो क्वेश्चंस। चलिए जी, बना दें? यस मैम, डायग्राम बना दीजिए फटाफट से। अब अपनी ncert लेके तुम बैठे होगे और तुम्हें उसमें एक ये खतरनाक सा डायग्राम दिख रहा है। क्या तुम समझ रहे हो मैं क्या कौन सा डायग्राम बनाने लगी हूँ, है ना? ये ऐसे मॉन्स्टर सा कुछ दिख रहा है तुम्हें अपनी बुक में, दिख रहा है? <laughs> ओके ओके, चलो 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 देखो बच्चों, आज ये डायग्राम बिल्कुल क्लियर करूँ क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं बच्चों। देखो अगर नहीं समझोगे ना फिर फिर समझ ही नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा। देख रहे हैं, देख रहे हैं क्या डायग्राम बनाए हैं, देख रहे हैं? ओके हो गया। चलो एक आउटलाइन तो बन गया है। अब क्या बना दें इसमें, वेस्कुलर टिश्यू बना देते हैं यार, इसके बिना कैसे काम चलेगा। ये बना दिया वेस्कुलर टिश्यू मैम ने, डन। ठीक है, इधर भी बना देते हैं भाई, इसको भी तो चाहिए वेस्कुलर टिश्यू। ये ग्रीन वाला मेरा बन गया बच्चों वेस्कुलर टिश्यू। ओके, अब तुम इमेजिन करोगे, अब तुम्हें थोड़ा सा अपना इमेजिनेशन पावर यूज करना पड़ेगा, राइट। देखो यहाँ पे शूट एपिकल मेरिस्टेम मैम कहाँ पर है? शूट एपिकल मेरिस्टेम बच्चों कहाँ होता था? एकदम टिप पे होता था, बिल्कुल टिप पे होता था मेरा शूट एपिकल मेरिस्टेम। तो ये है मेरी टिप। कोई भी बच्चा ये नहीं सोचेगा कि मैम ये टिप है, ये टिप नहीं है, ये टिप नहीं है, ये लीफ है, इससे लीफ बनेंगे, ठीक है, इससे लीफ बनेंगे। <laughs> मधु मुझे बोल रही है मैम आपका ड्राइंग इंप्रूव हो रहा है, thank you, thank you Madhu, thank you <laughs> thank you यार, थैंक यू। तुम्हें पढ़ाते पढ़ाते इंप्रूव हो गया, तुम, तुम हो इसका रीजन ना, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, तुम्हारी वजह से हो रहा है ये। चलो अब मैं तुम्हें बताती हूँ ये क्या है। सबसे पहले ये जो ये सींग दिख रहे हैं ना, these horns, what are these, let's see. ये क्या है बच्चों, ये क्या है? These are my leaf primordia. ठीक है, ये क्या होता है मैम? लीफ प्राइमोर्डिया। तुम्हारी पुस्तक में लिखा हुआ है बच्चों, तो समझ में आता नहीं ये क्या होता है। These are basically leaf initials. इनसे क्या बनेंगे बच्चों? इससे लीफ बनेंगे। ये जो चीज तुम्हें दिख रही है ना, ये बाद में जाके लीफ बनाने वाली है, ठीक है, ये लीफ बनाएगी। ओके डन, चलो <laughs> डन बच्चों, डन। चलो अब आगे चलते हैं। अब मुझे दिख रहा है ये पिंक कलर का स्ट्रक्चर दिख रहा है कि ये क्या होगा। This is going to be my shoot apical meristem, जिसको मैंने साम बोला था ना, वो है ये शूट एपिकल मेरिस्टेम, जिसको मैंने बोला था साम, ये वही है, ठीक है जी, ओके। अब ये क्या है भाई, यहाँ पे ये क्या है, ये क्या बन गया है, यहाँ पे एक ये जो पिंपल सा बन गया है, ये क्या है? देखो बच्चों क्या होता है ना, तुम्हारी पुस्तक में एक चीज लिखी हुई है कि यहाँ पर कुछ एपिकल मेरिस्टेम थी, उसने दौड़ लगाई, वो आगे चली गई, ठीक है, वो यहाँ पे पहुंच गई। सुनो मेरी बात, वो यहाँ पे पहुंच गई, लेकिन बच्चों पीछे कुछ चीजों को छोड़ गई। कुछ एपिकल मेरिस्टेम के जो सेल्स थे वो यहाँ रह गए और यहाँ रह गए। उसने क्या बनाया, उसने एक्सिलरी बड बना दिया, ठीक है, उसने एक्सिलरी बड बना दिया, राइट बच्चों। तो यहाँ तो मेरा मेन एपिकल मेरिस्टेम इधर पहुंच गया, लेकिन उसने कुछ सेल्स यहाँ छोड़ दिए थे। उन सेल्स ने क्या करा, उन सेल्स ने एक्सिलरी बड बना दिया। तो these are what, these are basically छूटे हुए सेल्स जो एपिकल मेरिस्टेम नीचे छोड़ गया, उससे क्या बन गया, एक्सिलरी बड बन गया। लिखो लिखो लिखो, ठीक है बच्चों। एंड what is this, ये ये ग्रीन कलर मैंने क्या बोला था, ये है मेरा वैस्कुलर टिश्यू, स्टिल डिफरेंशिएटेड, ठीक है, अभी अभी भी बेचारा बन ही रहा है, तो मैं लिखूंगी डिफरेंशिएटिंग, डिफरेंशिएटिंग वैस्कुलर टिश्यू, राइट, ठीक है। <laughs> मैम आप इंडियन आइडल में ट्राई करो, अच्छा इत रहने दो रहने दो। <laughs> डीपीपी कहाँ मिलेगा, डीपीपी मेरे टेलीग्राम पे मिलेगा, मुझे वहाँ फॉलो कर लो, ओके, मुझे वहाँ फॉलो फॉलो कर लो। Somebody is asking me ma'am what is the use of axillary bud. बच्चों इसके लिए आपको मेरा morphology के लेक्चर्स लगाने चाहिए, वो हम वहाँ कवर कर चुके हैं। एक्सिलरी बड का काम होता है कि वो भी अलग अलग स्ट्रक्चर्स बनाएगी, ये उसका काम होता है। But you should really really check out my morphology के सेशंस, ठीक है, नहीं तो फिर गड़बड़ा जाएगा, है ना जी। चलो हो गया। तो ये है अपना शूट एपिकल मेरिस्टेम। ये किसका है डायग्राम, ये है शूट एपिकल मेरिस्टेम, ठीक है, नीचे था, मुझसे लिखा नहीं जा रहा था ठीक से। अब आ जाओ रूट एपिकल मेरिस्टेम, उसको भी उड़ा दे, चलो उसको भी उड़ाते हैं, नहीं तो फिर मैम ने ये जो चैलेंज लिया है कैसे पूरा होगा, नहीं हो पाएगा ना। आ जाइए बच्चों, सो, अब बनेगा रूट एपिकल मेरिस्टेम, ऐसे ही कुछ है अपनी किताब में, उसको हम कवर कर देंगे बच्चों रूट कैप से। It is always sub terminal, मेरे बच्चे जो मेरे साथ पढ़ चुके हैं उनको पता है, ठीक है, इट इज सब टर्मिनल। तो ये बना दिया मैंने रूट कैप, ये हो गया रूट कैप। अरे ये कहाँ से आ गया, ठीक है बच्चों, ये हो गया रूट कैप। अब यहाँ पे भी बना बनाने वाली हूँ कुछ चीज़ें, इस पे क्वेश्चन डायरेक्टली डायग्राम से पूछे जाते हैं, इसको इग्नोर मत कर देना, ये गलती मत कर देना बच्चों, ये गलती अगर तुमने कर दी ना तो फिर खत्म, ठीक है, तो फिर खत्म हो जाएगा। यस, चले आगे बढ़े। चलो भाई यहाँ पे हम बना देते हैं नन्हे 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 एपिकल मेरिस्टेम, ठीक है, रूट का एपिकल मेरिस्टेम भी बनाएंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा और मुझे डायग्राम को एनहेंस करने की ज़रूरत है। डायग्राम में हम थोड़े से और लेयर्स बना देंगे बच्चों ऐसे, ठीक है, लाइक दिस, इस तरीके से। तुम्हारी ncert में डायग्राम दिया ही हुआ है, तुम नहीं भी बनाओगे तो चलेगा, ठीक है, लेकिन मेमोराइज कर लेना उस डायग्राम को। Okay, and in the centre we have the central cylinder. ये लीजिए बन गया। ओके आ जाओ, किस कलर से बना दें, इस कलर से बना देते हैं, ऐसे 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 ऐसे। यहाँ पे जो आपको ये पिंक कलर के डॉट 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 दिख रहे हैं, ये है मेरा meristem, this is my meristem. यही होता है बच्चों मेरा meristem, this is the meristem. Okay चलो अब यहाँ पे भी कुछ बनाया हुआ है, इसको भी हम कर लेते हैं। यहाँ पर भी एक कुछ ग्रीन ग्रीन कलर का बना लेती हूँ, मैं सब कुछ बताऊंगी आपको, लेबल करूंगी, ठीक है। चलो doctor Gargi Singh, doctor Gargi Singh है। ओके अब शुरू करें, कहानी शुरू करें। यस मैम कहानी शुरू कर दो। ये क्या था बच्चों, दिस वाज द कवरिंग, जिसको हम बोलते हैं root cap. Okay, the covering is known as root cap. Okay, ये जो मैंने बीच बीच में ग्रीन कलर की चीजें बना दी हैं, ये क्या है बच्चों, these are the initials of central cylinder and cortex. अभी मैं लिख देती हूँ पहले, फिर बताती हूँ तुम्हें क्या है सेंट्रल सिलेंडर, क्या है मैम बताऊंगी। So these are the initials of of central cylinder and cortex. इसको देखो, दीक्षा को देखो कितना झूम रही है, इतनी खुश है ये। यस यस, अरे फैजल प्लांट फिजियोलॉजी मैं करवा चुकी हूँ, ठीक है। Sakina, I am a PhD, I am a PhD, I have PhD in mycology. मैंने तीन नए स्पीशीज भी डिस्कवर करे हैं, गूगल पे जाके चेक कर लेना बच्चों। मैम के सारे रिसर्च आर्टिकल्स आपको गूगल पे मिल जाएंगे, कुछ भी नहीं छुपा हुआ है। ओके यस बच्चों, ये देखो यहाँ पे क्या लिखा है इन्होंने, प्रोटोडर्म। कुछ बच्चे बोल रहे थे ना मैम ने ncert से बाहर करा दिया, अब ये तो प्रोटोडर्म तुम्हारे ncert में लिखा हुआ है। हाँ, अब तुम्हें फिर यहाँ पे समझने में प्रॉब्लम हो जाती है ना कि प्रोटोडर्म क्या था, इसलिए मैंने पहले ही समझा दिया, ठीक है, इसलिए मैंने पहले ही समझा दिया। बच्चों मॉर्फो का डीपीपी आपको मिल जाएगा, थोड़ा सा मुझे टाइम दो, थोड़ा सा टाइम दो मुझे। Okay, this part is my cortex, यहाँ से मेरा कॉर्टेक्स बनने वाला है, बन चुका है वैसे, यहाँ तक बन जाता है। Okay, and this is what, this is बच्चों सेंट्रल सिलेंडर, ठीक है। सेंट्रल सिलेंडर में क्या आता है, तुम्हारे वेस्कुलर बंडल्स यहीं मिलेंगे।
यहाँ क्या मिले, मिलेगा मुझे? वेस्कुलर बंडल मिलेंगे, यहाँ मुझे पिथ मिलेगा, यहाँ मुझे पेरिसाइकल मिलेगा। ओके, अच्छा अब मैम और भी कुछ बता दो। हाँ, रूट एपिकल मेरिस्टेम तो लिखा नहीं मैम आपने, इतनी देर से बोल रहे हो। तो ये जो पिंक कलर में हमने बनाया है ये क्या है? ये रूट एपिकल मेरिस्टेम ही तो है, इतना क्या डर रहे हो? ये है रूट एपिकल मेरिस्टेम, जिसको मैं प्यार से क्या बोलती हूँ बच्चों? राम। जिसको प्यार से मैं क्या बोलती हूँ? राम। और जो नीचे पिंक कलर के कुछ सेल्स और दिख रहे हैं ना तुम्हें, ये है मेरे root initials, initials of sorry root cap, initials of root cap. माने, माने ये वाले जो सेल्स हैं ना बच्चों, ये रूट कैप बनाएंगे, इसलिए मैं इनको इनिशियल्स ऑफ रूट कैप बोलती हूँ। ये जो है मेरा, ये है मेरा रूट एपिकल मेरिस्टेम, जो कि सारे के सारे स्ट्रक्चर्स को बनाने वाला है, राइट। ठीक है जी, ठीक है जी, बता दो, बोलो, इतनी बात समझ में क्या? ये डायग्राम जो आपके बुक में दिया हुआ है बच्चों, ये आपको क्लियर हुआ? ये आपको क्लियर हुआ? ठीक है। एक एक्स्ट्रा चीज बताती हूँ और पी वाई क्यू कॉर्नर आ जाओ। जो बच्चे नए आए हैं उनको पता नहीं है कि मैम एक पी वाई क्यू कॉर्नर में ले, आ, आ, क्या कहते हैं, चुपके से कुछ बातें बता देती हैं जो एक्स्ट्रा होती हैं, जो पूछी गई हैं पहले एग्जाम्स में, ठीक है, जो पूछी हुई हैं पहले सालों में। तो P Y Q corner, who is excited for P Y Q corner बच्चों? कौन कौन है जो एक्साइटेड है? यस मैम बता दीजिए। Yes ma'am, yes ma'am, yes ma'am. हाँ, पी वाई क्यू कॉर्नर के लिए कौन एक्साइटेड है? यस, है ना, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने में थोड़ा सा मजा भी आ जाता है, थोड़ा सा मजा आ जाता है। यस बच्चों, यस, ओके। चलिए जी बच्चों, जो बच्चे मुझसे एक्सिलरी बड पूछ रहे हैं ना, प्लीज मेरा morphology के लेक्चर्स जाके देखिए, ओके, वहां पे मैं पहले बता चुकी हूँ। Yes, me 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 me, अरे क्विसेंट सेंटर, ठीक है बच्चों, क्विसेंट सेंटर, ओके। अभी जब मेरा क्विसेंट सेंटर होता है, इसमें मोस्टली कितने सेल मिलेंगे मुझे? कुछ कुछ हजार सेल्स तक मिल सकते हैं, ठीक है बच्चों, कुछ हजार सेल तक मुझे मिल सकते हैं, ठीक है। और इसका शेप कैसा होता है? हेमिस्फेरिकल होता है, हेमिस्फेरिकल होता है, ओहो, राइट बच्चों। और क्या होता है, इसके जो सेल्स होते हैं, इसके जो सेल्स होते हैं बच्चों, वो एक्टिव होंगे या इनएक्टिव होंगे? बता दो जरा मुझे, बता दो जरा मुझे, क्या लग रहा है तुम्हें क्विसेंट सेंटर सुन के क्या लग रहा है, क्या लग रहा है?
Yes, it has inactive cells, ठीक है, इनएक्टिव सेल्स होते हैं। अब तुम बोलोगे मैम ये क्या कर रहे हैं यहाँ पे, ये इनएक्टिव सेल्स क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे इनएक्टिव लोगों को क्यों रखे, यहाँ क्यों रखे हुए हैं? ये बच्चों this is a store house, this is basically a store house. अगर मेरा रूट बाई चांस खराब हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए, मतलब मेरा जो रूट एपिकल मेरिस्टेम है वो खराब हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए, तो मैं क्या करूँगी, तो मैं यहाँ से यूज़ कर सकती हूँ सेल्स को, ठीक है, यहाँ से मैं सेल्स को यूज़ कर सकती हूँ और फिर से अपना रूट एपिकल मेरिस्टेम बना सकती हूँ, ठीक है, फिर से अपना रूट एपिकल मेरिस्टेम बच्चों बना सकते हो। This is basically a store house for these cells, right. Reservoir है बच्चों, ठीक है, रिजर्वॉयर है सेल्स के लिए जो मैं बाद में यूज करूंगी, right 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 right, समझे समझे मेरी बात समझ गए? Okay, very good very good, चलो आगे बढ़े। ओके चलिए बता दो बता दो बता दो बता दो, एक मिनट, आपके चैट्स ना अभी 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 आए, अभी आए आपके चैट्स। ओके, प्रेजेंट कहाँ होगा बच्चों? प्रेजेंट होता है, this is found in the, आपका जो मेरिस्टेमेटिक रीजन होता है ना, उसी के नीचे कुछ सेल्स हैं जो हमारे इनएक्टिव हो जाते हैं। कुछ सेल बहुत छोटे से सेल हैं, बहुत ही कम सेल्स हैं, ठीक है, कुछ सेल्स हैं बच्चों जो इनएक्टिव हो जाते हैं। It is found near the, near the meristematic region, उसके नीचे मिलेगा तुम्हें। लिख देती हूँ यहाँ पे, ये भी लिख देती हूँ, ये भी यहाँ लिख देती हूँ, बिहाइंड रूट एपिकल मेरिस्टेम आपको ये मिलता है, ठीक है। बहुत स्लोली डिवाइड करेगा या डिवाइड ही नहीं करता। डन बच्चों, क्या पीवाईक्यू कॉर्नर भी आपको क्लियर हुआ? राइट, इतनी बात भी समझ में आ गई? Yes, okay, great great great, चमका चमका चमका। अब आ जाओ। अरे रे, ये क्यों ये लाइंस लगती रहती है मेरे को ना, बड़ा बहुत ही वो होता है फिर। अच्छा, अंजलि मुझसे पूछे मैम क्विसेंट सेंटर को कैसे पता चलेगा कि सेल्स बनाने हैं? बच्चों आपकी बॉडी में कैसे पता चलता है कि आपकी बॉडी में चोट लग गई है, रिपेयर करना है, ठीक है, रिपेयर करना है, कैसे पता चलता है आपको? कैसे पता चलता है? कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ you know stimulus होता है, कुछ ना कुछ ऐसा स्टिमुलस मिलता है जिससे मेरे प्लांट को भी पता चल जाता है, ठीक है। चलो आ जाओ। <coughs> ओके जी, अब एक बात यहाँ पे एक और चीज लिख देती हूँ, यहाँ पे रूट एपिकल मेरिस्टेम मेरा, अ, सॉरी सब टर्मिनल होता है, ठीक है। ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ, मैं फिर से लिख रही हूँ। जो बच्चे मेरे साथ पहले पढ़ चुके हैं morphology उनको पता है ये सब टर्मिनल होता है, राइट बच्चों, ठीक है, ओके। एंड एक्सिलरी बड कैसे बना था वो यहीं पे लिख रही हूँ। Some of the cells of shoot apical meristem are left behind and form axillary bud. मुझे ना आज आप कमेंट में तुम्हारा होमवर्क भी दूँगी, लास्ट में होमवर्क भी देती हूँ मैं, ठीक है, लास्ट में होमवर्क भी देती हूँ। चलिए जी, ओके बच्चों, सब टर्मिनल क्या होता है? सब टर्मिनल, अच्छा एक बात बताओ यार, ये देखो तुमने मेरे पहले लेक्चर्स नहीं लगाए ना, अब दिक्कत हो रही है ना, दिक्कत हो रही है। पहले लेक्चर्स लगाने चाहिए थे बच्चों, morphology लगानी चाहिए थी तुम्हें। ये सब टर्मिनल क्या होता है कि जो चीज़ बिल्कुल टिप पे नहीं होती, जो बिल्कुल टिप पर नहीं है। अब मेरा रूट एपिकल मेरिस्टेम टिप पे थोड़ा ना, वो तो कवर्ड है रूट कैप से, तो सब टर्मिनल ही होगा, टर्मिनल नहीं हो सकता, ठीक है। चलो आ जाओ, राइट बच्चों, अब हम करेंगे शुरुआत किसकी, परमानेंट टिश्यू की। परमानेंट टिश्यू थोड़ा सा मैं करवा दूँगी आज तुम्हें, कॉम्प्लेक्स नहीं कराऊँगी लेकिन सिंपल तो करा दूँगी, सिंपल मैं करवा दूँगी। चलो रेडी, पूरे जोश में हैं, पूरे जोश में हैं बच्चे। परमानेंट टिश्यू, ओके, दो प्रकार का था, डिवाइड नहीं होता, वो मैं पहले बता चुकी हूँ। दो प्रकार का होता है, सिंपल होता है बच्चों एंड होता है कॉम्प्लेक्स। मैं सिंपल आज तुम्हें करवा दूँगी, simple tissue, okay, simple tissue and complex, complex tissue. मैं जल्दी जल्दी में लिख रही हूँ इसलिए ऐसा हो रहा है। सिंपल टिश्यू हम आज करेंगे। सिंपल टिश्यू में तीन तरह के टिश्यू हैं, पेरेन्काइमा है, कॉलनकाइमा है, स्क्लेरेन्काइमा है। चलो, यस मैम, हाई जोश, वेरी गुड वेरी गुड, हाई जोश ही रहना चाहिए यार, ऐसे तो खत्म नहीं होएगा ना, ऐसे तो कुछ भी चैप्टर खत्म ही नहीं होएगा, ठीक है। चलो आ जाओ, तो तीन तरह का है। पहले शुरू करते हैं हम पेरेन्काइमेटस टिश्यू से। द फर्स्ट वन इज बच्चों, पहला क्या है अपना, okay, parenchymatous tissue. I am going to be, कभी कहीं पे थोड़ा मुझे लगेगा एक्स्ट्रा बताने की चीज़ है तो मैं तुम्हें बता दूँगी, ओके। चलो आ जाओ, पेरेन्काइमा कैसा दिखेगा, पेरेन्काइमेटस टिश्यू कैसे होते हैं। They look something like this. Diagram इसलिए बना रही हूँ ताकि तुम्हारे दिमाग में ये चीज़ें सॉलिडिफाई हो जाएं। They look something like this, ऐसे होते हैं बच्चों, ठीक है, थोड़ा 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 इंटरसेलुलर स्पेस तुम्हें मिलेगा। बनाया ना मैंने इंटरसेलुलर स्पेस, बनाया ना, तुम भी बनाओगे। ओके चलो, अब इंटरसेलुलर स्पेस तो मैंने बना दिया। बच्चों बीच बीच में मुझे क्या दिखेंगे, प्लाज्मोडेस्मेटा भी दिखेंगे। ये देखो मैंने बना दिए, आपस में जुड़ा हुआ है। ये क्या बनाया मैम ने, प्लाज्मोडेस्मेटा बना दिए, हो गया। तो मुझे दो चीजें पता चल गई कि ये जो मेरे सेल्स हैं they are isodiametric, सब एक जैसे दिख रहे हैं, ठीक है, सब एक जैसे दिख रहे हैं, राइट बच्चों। और क्या दिख रहे हैं मुझे डायग्राम से, डायग्राम बनाने का ये मतलब होता है आइसोडायमेट्रिक है तो लिखो, ओके जी, ठीक है। दूसरी चीज बच्चों, अलग अलग तरह की शेप के हो सकते हैं, वो मैं यहाँ नहीं लिख रही, उ, उस पर कोई तुम्हें पूछने वाला, अलग ओवल भी हो सकते हैं, राउंड भी हो सकते हैं, पॉलीगोनल भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। क्लोजली पैक्ड होंगे या फिर छोटे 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 स्पेसेस होंगे, और विद स्मॉल स्पेसेस, ठीक है, ये हो गया। सेल वॉल कैसा होगा, थिन है, thin thin thin. Cell wall बच्चों यहाँ पे होता है थिन, किससे बना हुआ है, सेलुलोज से बना हुआ है। Cell wall is thin and cellulose से बना है। किस चीज में हेल्प करेंगे, जहां पर भी काम आ गया, नाम आ गया, नाम आ गया पेरेन्काइमा का। बच्चों जहां पर भी नाम आया पेरेन्काइमा का, बताओ पेरेन्काइमा का क्या फंक्शन होता है। Very good Sani, very good Sanvi, very good. Small intercellular space, very good Satya, very good. बच्चों जहां पर भी पेरेन्काइमा टिश्यू का नाम आ गया, तुम एक चीज बिल्कुल सोचे समझे लिख देना, एंड that is storage. ये इसका ऐसा काम है जो मतलब करना ही करना है इसको, ठीक है। ये तो ये करेगा ही, इसके अलावा और क्या करेगा, इसके अलावा क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस कर देगा, जैसे कि मीजोफिल सेल में फोटो सिंथेसिस कर देगा बच्चों, जैसे कि कौन से सेल में, मीजोफिल, जो लीव्स के होते हैं, ठीक है, लीव्स के जो सेल्स होते हैं उसको हम मीजोफिल बोलते हैं भाई, समझ लो, ओके। अच्छा आ, और क्या, हाँ और भी बताते हूँ। अच्छा थोड़ा पीवाईक्यू वाला कॉर्नर बाद में बताऊंगी, पीवाईक्यू कॉर्नर बाद में चुपके से बताऊंगी। और क्या काम है इसका, सिक्रीशन, ओके। और क्या काम है इसका, और क्या काम है बच्चों, कुछ जो मेरे पेरेन्काइमा के सेल्स हैं, मैंने तुम्हें बोला था ना कुछ सेल्स डिवाइड कर जाते हैं, बोलो बताया था ना, बता दो बता दो, बताया था ना। Very good, very good Sanvi, very good Kapil, very good Roshni. ये सेल्स मैंने तुम्हें एक बात बताई थी ना बच्चों यहाँ पे कि कुछ सेल्स डिवाइड भी कर जाते हैं, वो इसी के सेल्स होते हैं, वो सेल्स इसी के होते हैं, पेरेन्काइमा के ही होते हैं जो सेल डिवाइड कर जाते हैं। तो यहाँ पे लिख दें, चुपके से लिख दूं बच्चों, इस पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, this is a important point. तो इसको भी अलग कलर से लिख लेते हैं। सो सम, कुछ मेरे पेरेन्काइमा के सेल्स होते हैं तेज, चालू, चालाक। Parenchyma cells differentiate, they can divide बच्चों, they can divide, they can differentiate, can differentiate, मतलब ये डिवाइड कर सकते हैं। वो कौन से सेल्स हैं ये पूछा जाएगा तुमसे, ठीक है, ये पूछा जाएगा तुमसे कि वो कौन से सेल्स हैं। फॉर एग्जाम्पल रे पेरेन्काइमा, ठीक है, या फिर तुम इसको मेडुलरी रेज भी बोल सकते हो। रे पेरेन्काइमा कर सकता है डिवाइड और कॉर्टेक्स के सेल्स भी डिवाइड कर सकते हैं। अब तुमसे पूछेंगे अच्छा डिवाइड कर जाता है तो डिवाइड करने के बाद बनाता क्या है, तो तुम बोलोगे बच्चों रे पेरेन्काइमा या मेडुलरी रेज बनाते हैं vascular cambium. Okay, vascular cambium, वैसे ये इंटरफैसिकुलर बनाते हैं, वो बाद में बता दूंगी तुम्हें, ठीक है। चलो कॉर्टेक्स के सेल्स क्या बनाएंगे, कॉर्क कैम्बियम। अब तुम्हें थोड़ा थोड़ा चमक रहा है, जब मैंने तुम्हें बोला था कि अ, ये जो कैम्बियम है ये बनता है जो कि सेकेंडरी टिश्यू होता था बच्चों, ठीक है, लैटरल होता था, तो मैंने तुम्हें बोला था ना ये जो टिश्यू है ये लाइफ में कभी तो बनता है, लेकिन बताऊंगी कब बनता है, ठीक है। पता चल गया अब किससे बना ये, ये बना पेरेन्काइमेटस टिश्यू से। क्या ये बातें आपको समझ में आई? ठीक है, क्या ये बातें आपको समझ में आई, राइट बच्चों? ओके ठीक है, यस, ऑल राइट। चलो <clears throat> रे पेरेन्काइमा बच्चों जब मैं आपको पढ़ाऊंगी कॉर्टेक्स क्या होता है, रे पेरेन्काइमा क्या होता है, जब हम स्टेम पढ़ेंगे ना तो तुम्हें समझ में आएगा, अभी नहीं समझ में आएगा, अभी कुछ ये नहीं पता चलेगा अभी, ठीक है। मान लो ये तो ऐसा हो गया ना कि जैसे मैं आपको अभी सिर्फ टिश्यूज़ के बारे में बता रही हूँ और तुम मुझसे पूछ रहे हो मैम किडनी में क्या होता है, हाँ लंग में क्या होता है, हार्ट में क्या होता है, वो तो बच्चों जब तो आप किडनी लंग हार्ट डिटेल में पढ़ते हो तभी पता चलता है। अभी तो मैं सिर्फ तुम्हें टिश्यू बता रही हूँ कि कहाँ पे कौन सा मिल सकता है, राइट, ठीक है, राइट। चमका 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 चमका, गार्गियंस वाला चमका, ये होता ना ऐसे कुछ करते हैं बच्चे, गार्गियंस वाला चमका, यस, ओके। अब बच्चों who is excited for the PYQ corner, who is excited for the PYQ corner? आ रहा है, यहीं पे लिख देते हैं, चलो यहीं पे लिख देते हैं, आ रहा है PYQ corner for this topic, yes. <coughs> आ गया अपना पीवाईक्यू कॉर्नर। यस बच्चों, कभी कभी तुम्हें ये ठंडा क्यों नहीं कर रहा है, <clears throat> कभी कभी ना तुम्हें पीवाईक्यूज में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि भाई क्लोरेनकाइमा क्या होता है, एरेनकाइमा क्या होता है, प्रोजेनकाइमा क्या होता है। ये सब बच्चों, ये सब क्या है, ये सब क्या है, ये पेरेनकाइमा के ही डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हैं, करेक्ट। अब वो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स कौन से हैं? वन इज, लिख देती हूँ मैं, different types of parenchyma. Okay, पहला मेरा क्या है? पहला है क्लोरेनकाइमा, ठीक है बच्चों। दूसरा है एरेनकाइमा, तीसरा है प्रोजेनकाइमा, राइट बच्चों, तीसरा है प्रोजेनकाइमा, राइट, ओके। अब ये देखो ये कैसे बनाया मैंने, किस तरह, किस बेसिस पे इसका डिवीजन करा है। जिसके पास होगा क्लोरोप्लास्ट वो होगा क्लोरेनकाइमा। इसके पास क्या होगा बच्चों? हैज क्लोरोप्लास्ट, सिंपल, बस, और कोई कॉम्प्लिकेट नहीं करना। और इसका काम क्या होगा फिर? फोटोसिंथेसिस करेगा, तो ये क्या करेगा? Photosynthesis, done done. Aerenchyma क्या होगा? इसके बीच बच्चों क्या होंगे? इसमें होंगे स्पेस, एयर कैविटीज होंगी, एयर कैविटीज होंगी। अब एयर कैविटीज मुझे कौन से प्लांट में चाहिए होंगी? जो फ्लोट करते होंगे, ठीक है, जो फ्लोट करते होंगे उसमें एयर कैविटीज चाहिए होंगी, हवा भरी हुई मुझे वहीं चाहिए, है ना, मुझे हवा भरी हुई वहीं चाहिए ताकि वो नीचे ना चले जाएं भाई। तो ये मुझे कहाँ मिलेगा, कहाँ मिलेगा? एक्वाटिक प्लांट्स में बच्चों, ठीक है। To maintain buoyancy, maintain buoyancy, correct हो, करेक्ट हो, ओके। आ जाओ अब प्रोजेनकाइमा पे आ जाओ। ये क्या होता है? इसका थिक वॉल होता है, ठीक है, इसका जो वॉल होता है वो थिक हो जाता है और ये हेल्प करता है बच्चों मैकेनिकल सपोर्ट में। ये हो जाता है काफी ताकतवर, मैकेनिकल सपोर्ट में हेल्प करेगा, राइट। चमका कि नहीं चमका? पीवाईक्यू कॉर्नर क्लियर हुआ? ठीक है, पीवाईक्यू कॉर्नर बच्चों क्लियर हुआ।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बता दो। कुछ बच्चे ना उनके पास पेशेंस नहीं होता, निकल लेते हैं, बोलते हैं अरे एक घंटा हो गया चलो निकलो यहाँ से, निकल लेते हैं, कट लेते हैं, है ना, कट लेते हैं, राइट बच्चों? बता दो मुझे, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? Very good, very good, very good, good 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 बच्चों, गुड। अब आ जाते हैं हम, देखो कितने अच्छे नोट्स बने, ये सब तुम्हें मिल जाएंगे, तुम्हारे लिए बन रहा है ये सब, ठीक है, तुम्हारे लिए बन रहा है, तुम्हें मिल जाएगा, सब तुम्हें मिलने वाला है। और देखो जाहिन, जाहिन ने एकदम से मुझे बोला मैम अमेजिंग नोट्स बन रहे हैं, अमेजिंग, ये ये <laughs> ओके चलो, आओ my eyes, कुछ हुआ एकदम से। आ जाओ बच्चों, नेक्स्ट है कॉलन काइमा, इजी है, ठीक है। नेक्स्ट मेरे पास है कॉलन काइमा। कॉलन काइमा पे कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, वो बताऊंगी अभी, ठीक है। कॉलन काइमा के पास बच्चों क्या होता है, एक बार ना डायग्राम बना दूं मैं तुम्हें, फिर तुम्हें ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। कॉलन काइमा में बेसिकली होता क्या है, ये है मेरे सेल्स, ओके, ऐसे मैंने बना दिए सेल्स, राइट बच्चों। यहाँ पता क्या होता है, कॉर्नर्स में, कॉर्नर्स में ये हम बना देते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ओके, ठीक है। अब क्या होगा ना, यहाँ कॉर्नर्स पे देखो, कॉर्नर्स पे मैं थिकनिंग्स बना दी मैंने, देख रहे हो थिकनिंग्स कहाँ पे बन रही है, कॉर्नर्स पे, याद रखना। सी से कॉलन काइमा, सी से कॉर्नर्स, ऐसे याद रखेंगे बच्चों। सी से कॉलन काइमा, सी से कॉर्नर्स, तो कॉर्नर्स पे जहाँ थिकनिंग हो जाती है वो क्या होता है, वो होता है कॉलन काइमा, याद रहेगा हमेशा, ठीक है, याद रहेगा बच्चों। तो ये थिकनिंग्स हो गई। अब अगर थिकनिंग्स होगी तो ये बच्चा किस में हेल्प करेगा, this will help in, this will help in support provide करेगा। और ये जो थिकन्ड हैं, ये जो मेरे थिकन्ड कॉर्नर्स हैं, ये किससे बने हैं, ये बने हैं बच्चों सेल्यूलोज से, ओके। हेमी सेल्यूलोज पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ओके, और किससे, पैक्टिन से। इन तीन चीजों से ही मेरी ये थिकनिंग्स बनी है, ये क्वेश्चन तुम्हें पूछा जाएगा, this is important. And क्या यहाँ पे तुम्हें स्पेस दिख रहा है, कोई कोई इंटरसेलुलर स्पेस दिख रहा है बच्चों आपको, बताओ, बोलो बोलो, कोई इंटरसेलुलर स्पेस दिख रहा है आपको, बोलो, बता दो फटाफट से बताओ यार।
Thank you Madhu, thank you so much. No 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 no, yes, very good, very good Ishrat, very good Asif. No no, there is no intercellular space, there is no intercellular space बच्चों। सो लिखो नो इंटरसेलुलर स्पेस, नो है ही नहीं, खत्म, इंटरसेलुलर स्पेस है ही नहीं। ओके, इस पे क्वेश्चन क्या बनेंगे, देखो इस पे क्वेश्चन क्या बनते हैं, सुन लो अब। क्वेश्चंस ये बनते हैं बच्चों कि कॉलेनकाइमा मुझे मिलता है हाइपोडर्मिस। हाइपोडर्मिस क्या होगा? Hypodermis, what is hypodermis? Hypodermis is the layer below epidermis. Epidermis के नीचे वाला हो जाएगा अपना hypodermis. Okay, layer below epidermis मेरा हो जाएगा हाइपोडर्मिस। अच्छा, ये किससे बना हुआ होता है? कॉलेनकाइमा से। लेकिन ये किस में बना होता है? डाइकॉट्स में। याद रखना ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अत्यंत ज़रूरी। यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं बच्चों। एक तो ये क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, दूसरा ये बन जाता है कि किस चीज़ से ये थिकनिंग हुई हुई है, तीसरा ये बन जाता है कि इंटरसेलुलर स्पेसेस होते हैं या नहीं होते हैं। This is very very important. Okay, चलो अब इसका काम क्या होगा, क्योंकि मैंने तुम्हें बोला था कि क्यों, क्योंकि इसके पास क्या आ गया, थिकनिंग्स आ गया, तो ये पक्का सपोर्ट करेगा। कैसा सपोर्ट करेगा? मैकेनिकल सपोर्ट देगा मेरे प्लांट को, मेरे प्लांट को टूटने से बचाएगा, है ना, मैकेनिकल सपोर्ट मिल जाएगा बच्चों, राइट। ओके, कौन से नाजुक जो पार्ट होते हैं, जैसे यंग पार्ट हो गया, पिटियोल ऑफ लीफ हो गया, उसको बचाएगा। Young part, okay, petiole of leaf उसको बचाएगा, राइट। अच्छा, बहुत देर जोर से आंधी चल पड़े, बहुत जोर से आंधी चल पड़े तो मेरे पेड़ कैसे होंगे, ऐसे हिलने लग जाएँगे, टूट भी तो सकते हैं बच्चों, ठीक है, अगर वो बेंड ना हो तो टूट जाएँगे। वो ना जो, जो इंसान झुकता नहीं है, जो इंसान चेंज नहीं होता, वो टूट जाता है, राइट। तो चेंज होना पड़ता है, झुकना पड़ता है। सो इसीलिए मेरे पास क्या है, allows bending and pulling, right बच्चों, इसकी वजह से मेरे पेड़ बच जाते हैं। और ये एब्सेंट होता है, कहाँ नहीं मिलेगा, कहाँ नहीं मिलेगा, एब्सेंट इन मोनोकॉट्स, क्योंकि मैंने ऊपर डाइकॉट लिख ही दिया है, एंड रूट्स ऑफ डाइकॉट। क्या रूट को जरूरत है, क्या रूट को जरूरत है इस टिश्यू की? नहीं भाई, वो कौन सा बेंड होता है, उसको जरूरत ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है। यस, अब अंत पे तुम आ जाओ भाई, अंत वाले पे आ जाओ। अब last tissue of the day is sclerenchyma, ठीक है।
स्क्लेरेन्काइमा। इसका डायग्राम तो बच्चों कैसा बनेगा, इसमें तो बहुत सारी थिकनिंग हो जाती है, इसमें इतनी थिकनिंग हो जाती है कि भाई बेचारा मर जाता है, ये टिश्यू मेरा मर जाता है, पता है तुम्हें, मर जाता है। ऐसे है मेरा टिश्यू। अब बच्चों देखो लो, देखो जरा कितनी ज़्यादा थिकनिंग मैम ने कर दी है, देख रहे हैं, बेचारा मर ही जाएगा ये, ये जिंदा नहीं रहता, ये डेड सेल्स हैं, these are dead cells. ये लो भाई, तो पहला क्वेश्चन तुमसे यही पूछा जाएगा कौन सा ऐसा टिश्यू है जिसके पास होते हैं डेड सेल्स, वो होगा स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है, वो क्या होगा, वो होगा स्क्लेरेन्काइमा। करेक्ट हो गया, ये लो, ओके बन गया, ठीक है जी, चलो ओके जी, चलो ये हो गया, मतलब थिक एंड लिग्निफाइड, ठीक है। मैं इसको क्या लिखूंगी, the, the, this is thick and lignified, okay, lignin का डिपोजिशन हो गया, लिग्निफाइड मतलब लिग्निन का डिपोजिशन, डिपोजिशन हो गया। अब तुम सोचोगे मैम ये ऐसे होता है क्या, शुरू से यही होता है? नहीं बच्चों, शुरू में ये भी सेल्स बेचारे नन्हे मुन्ने खेलते खिलखिलाते हंसते हुए सेल्स थे हमारे, लेकिन इसके ऊपर डिपोजिशन होता गया, होता गया, होता गया, होता गया लिग्निन का, एंड बेचारे ये इतने थिक वॉल बन गया। और तुम देख रहे हो जो इनका जो स्पेस है, इनका जो अंदर वाला स्पेस है जिसको हम बोलते हैं ल्यूमेन, ल्यूमेन कितना नैरो हो गया है, राइट, इतना ज़्यादा नैरो हो गया। तो इमेच्योर जब थे तब इनके पास सब कुछ था, तभी खुश थे, लेकिन जब ये मैच्योर हो गए तो इनके पास कुछ नहीं रहा बच्चों, no protoplast, no nucleus, they become dead, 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 ठीक है। चलो लिखो, इमेच्योर हैं, इमेच्योर जब थे, इमेच्योर जब थे तो इनके पास होता था, क्या होता था बच्चों, इनके पास भी होता था न्यूक्लियस होता था, प्रोटोप्लास्ट होता था, लेकिन जब ये हो गए मैच्योर, ठीक है, मैच्योरिटी के बाद क्या हो गया, जिंदगी ने इनको धोखा दे दिया, तो इनके पास बच्चों no protoplast, no protoplast, no nucleus, कुछ नहीं रहा। ये क्या हो गए, मर गए, डेड। इनको घोषित कर दिया हमने डेड, ये मर चुके हैं अब, ठीक है, अब ये मर चुके हैं, राइट बच्चों, अब ये मर चुके हैं। यस, धोखा हो गया जो भी है। आपकी बुक में ना कहीं कहीं पे लिखा हुआ है पिट्स, कहीं कहीं पे लिखा हुआ है पिट्स। पिट्स क्या है? अब पिट्स क्या होते हैं भाई? पिट्स वो जगह होती है बच्चों जहां पे लिग्निन का डेपोजिशन बहुत कम है। जैसे कि अगर मैं यहाँ एक डायग्राम बना दूं, पिट्स वो जगह होती है जहां पे लिग्निन बहुत कम रह जाता है। मान लो ये एक सेल है, ठीक है, अब इसमें बहुत सारा लिग्निन का डेपोजिशन करा देते हैं, करा ही दिया मतलब मैंने। अगर बच्चों यहाँ पे कम है और यहाँ पे कम है तो मैं इसको बोलूँगी pit. These are known as, these places will be called as pits. इनको हम बोलते हैं पिट्स। तो पिट्स कुछ नहीं, घबराने की जरूरत नहीं है। Pits are just the places जहां पे लिग्निन कम रह गया है। ये क्या है? ये एक पिट है और कुछ भी नहीं है, और कुछ भी नहीं है। क्या इतनी बात सब बच्चों को समझ में आई या नहीं आई? हम्म, बोलो। ये होंगे दो प्रकार के, ये होते हैं दो प्रकार के बच्चों, these are of two types, दो प्रकार के हैं। स्क्लेरेन्काइमा होता है दो प्रकार का। एक्चुअली मैं वहीं बना देती हूँ, मतलब इतना ज़्यादा तुम नोट्स जितना ज़्यादा तुम लगाओगे ना कि ये एक और पेज बना लेते हैं, वो पेज बना लेते हैं, उतना ही ज़्यादा तुम बाद में जब उसको रिवाइज करोगे ना तुम्हें दिक्कतें आएंगी। तो हम एक पेज, एक टॉपिक के एक पेज के नोट्स बनाएंगे। These are like mind maps, याद रखना, माइंडेड। फाइबर्स एंड बच्चों दूसरा आता है मेरा स्क्लेरीड्स, ठीक है, दूसरा आता है स्क्लेरीड। अब इनका नाम धोखा रख दिया जाए, नहीं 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 नहीं, स्क्लेरीड्स, ओके। तो मेरे पास होगा फाइबर, मेरे पास होगा स्क्लेरीड। डन बच्चों, ठीक है, चलो चकाचक हो गया, चमक गया। अब फाइबर्स कैसे होते हैं मैम, स्क्लेरीड कैसे होते हैं, देख लेते हैं, है ना। डायग्राम बनाना पड़ेगा एक, उसी से समझ में आएगा हमें। फाइबर्स होंगे ऐसे, ये रहा मेरा fibre with a very thick wall, बहुत थिक वॉल बना देते हैं इसका। देख रहे हो तुम ल्यूमन कितना कम रह गया, तो अंदर की जो कैविटी थी, जो ल्यूमन था वो बहुत कम रह गया बच्चों, इसलिए मैं इसको बोलूँगी एक्चुअली। एंड यहाँ पे आपको थोड़ा थोड़ा वो भी दिखेंगे, पिट्स भी दिखेंगे, वो भी बना देती हूँ, ठीक है ना। ओके, सो ये क्या है मेरा स्क्लेरीड। अब मैं बना देती हूँ आपके लिए, सॉरी फाइबर, अब मैं बना देती हूँ स्क्लेरीड तुम्हारे लिए। स्क्लेरीड बना दें। स्क्लेरीड बच्चों गोलू गोलू से दिखते हैं ऐसे, और अगर मैं इसको पूरे को लिग्निन से भर दूं, इसमें भी क्या होगा, बहुत ज़्यादा डेपोजिशन होगा। ल्यूमन देखो कितना नैरो कर दिया, कितना ज़्यादा नैरो कर दिया, इतना ज़्यादा थिकनिंग हो जाती है बच्चों। यस, इतनी थिकनिंग हो जाती है, है ना। ओके, अब हम क्या करेंगे, अब हम बीच में बना देंगे वही पिट्स, ऐसे ऐसे करके बना दिए। ओके, थोड़ा सा क्लीन कर देते हैं इसको, नीट एंड क्लीन काम करना चाहिए ज़िंदगी में। ये लो बन गया। यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा ही चला गया बेचारा। ओके बच्चों, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? <laughs> बताओ क्या मेरी बात समझ में आ रही है? I know थोड़ा टाइम हो गया है अभी हमें पढ़ते पढ़ते, लेकिन बच्चों थोड़ा सा हमें पुश करना पड़ेगा खुद को, ठीक है। तो दिस इज द ल्यूमन, ये जो है ये है दोनों का ल्यूमन, ओके। और ये क्या है, ये है इसका थिक वॉल। दिस बच्चों is the thick wall, right. तो स्क्लेरीड मेरा कैसे होगा, स्क्लेरीड का ल्यूमन तो और भी नैरो हो गया। ये होते हैं गोल गोल राउंड एंड फाइबर्स मेरे होंगे बच्चों पॉइंटेड, राइट। ओके जी, स्क्लेरीड मुझे कहाँ कहाँ मिल जाएंगे? They are found in, found in fruits like या स्क्लेराइड्स मुझे कहाँ, सॉरी स्क्लेरेनकाइमा मुझे कहाँ मिल जाएगा? फ्रूट्स में मिल जाएगा, लाइक गुआवा, ओके, पेयर, सपोटा, सपोटा क्या होता है? चीकू, ठीक है। सीड के कोट में मिल जाएगा, सीड कोट में मिल जाएगा बच्चों, of legumes, of legumes, right right right, okay. अब स्क्लेरेनकाइमा के फंक्शन क्या होते हैं? फंक्शन खुद से कर लोगे? बताओ। फंक्शन में तुम्हें होमवर्क दे दूं? फंक्शन तुम्हें होमवर्क दे देती हूँ और फिर तुम मुझे बताओगे फंक्शन क्या होगा। देखो फंक्शन मैं तुम्हें खुद से ऐसे बता देती हूँ, मैकेनिकल सपोर्ट होगा फंक्शन, क्योंकि इतना ज़्यादा थिक हो गया है, ठीक है, तो मैकेनिकल सपोर्ट होगा इसका फंक्शन। इट विल अलाउ बच्चों बेंडिंग एंड पुलिंग, ठीक है, बेंडिंग एंड पुलिंग ये अलाउ करेगा, ठीक है। लीव्स ऑफ टी में भी मिल जाएंगे, यस, मेरे जो लीव्स हैं उनको रिजिडिटी देगा। और इसका एग्जाम्पल होता है बच्चों जूट, फ्लेक्स एंड हेम्प के फाइबर्स। आपको होमवर्क दे दूं, ये होमवर्क दे दूं, चलेगा? हाँ, कुछ होमवर्क भी तो मिलना चाहिए यार तुम्हें, ऐसे थोड़े ना होता है। So this is your homework, you have to tell me the functions of, yes, कुछ कुछ होमवर्क भी तो होना चाहिए, ऐसे फीलिंग आती है फिर ना, वही ऑफलाइन वाली। होमवर्क क्या है बच्चों हमारा आज का होमवर्क है कि आपको ncert पढ़ना है जाकर। I am sure आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, ncert रीडिंग करना है, ठीक है, ओके। <clears throat> दूसरी चीज आप क्या करोगे, फंक्शन ऑफ स्क्लेरेनकाइमा। और मुझे कैसे पता चलेगा कि तुमने होमवर्क कर लिया है? <clears throat> आप मुझे, आप मुझे कमेंट्स में लिख दोगे कि मैम मैंने अपना होमवर्क कर लिया है, मैंने ncert पढ़ लिया है और मुझे समझ में आ रहा है। नहीं समझ में आ रहा है तो जब मैं आपका स्पेशल क्लास पे कोई, कोई भी सेशन लूँगी उसमें <clears throat> उसमें आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, ठीक है, उसमें आप क्वेश्चन पूछ सकते हो। पीडीएफ मैं आपको, आपको दे दूंगी, ठीक है, थोड़ी देर में आपको पीडीएफ मिल जाएगा। यस बच्चों, okay, <clears throat> because I am, I am also tired now, ठीक है। फिर मैंने सोचा कि कुछ काम तुम्हें, तुम्हें भी देना चाहिए, सारा काम मैं ही करूँगी, कुछ तुम्हें भी होगा, करना पड़ेगा, है ना। चलो yes, very good very good. और आ, आपको आना हो तो प्लस पे मेरे साथ आ सकते हो। वहाँ पे बच्चों डेली हमारे डाउट सेशंस होते हैं। मेरी क्लास में हर क्लास के बाद मैं डाउट सेशन लेती हूँ, ठीक है। तो वहाँ ऐसा नहीं होता कि वेट करना पड़ता है कि कब मैम की स्पेशल क्लास होगी, हम डाउट पूछें। वहाँ every day we have doubt session और आप बीच में मुझसे बात भी कर सकते हो। You can even talk to me during the session, right. और कोड तुम्हें पता ही है, गार्गी लगा लेना अगर प्लस का सब्सक्रिप्शन तुम्हें लेना हो। एंड बच्चों आपका ये ऑल इंडिया टेस्ट भी हो रहा है, स्कॉलरशिप चल रहा है। आप अनअकैडमी पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देख सकते हैं, डाउट भी पूछ सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। And thank you so much for joining the session. चलो bye bye, take care. Okay, bye bye, take care बच्चों, टेक केयर।